निर्वाचन क्षेत्र से वर्ष 1980 में bihar विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए थे। कला संस्कृति के उत्थान में इनका विशेष विशेष योगदान रहा। हम उनके निधन से दुखी हैं। ईश्वर दिवंगत आत्मा की शांति एवं शोक संतप्त परिवार को दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करें। स्वर्गीय श्री सूर्य नारायण सिंह यादव, bihar विधानसभा के पूर्व सदस्य श्री सूर्य नारायण सिंह यादव का निधन दिनांक 24 जनवरी 2024 को हो गया। निधन के समय उनकी आयु लगभग 89 वर्ष के थी। स्वर्गीय यादव पूर्णिया जिले के धमदाहा विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से वर्ष 1977 एवं 1980 में bihar विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए थे। वह मिलनसार एवं मृदुभाषी व्यक्ति थे। हम उनके निधन से दुखी हैं। ईश्वर दिवंगत आत्मा को शांति एवं शोक संतप्त परिवार को दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करें। स्वर्गीय गुणानंद झा जी, bihar विधानसभा के पूर्व सदस्य श्री गुणानंद झा का निधन दिनांक 29 जनवरी 2024 को हो गया। निधन के समय उनकी आयु लगभग 90 वर्ष की थी। स्वर्गीय झा मधुबनी जिला के बाबूबरही विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से वर्ष 1995 में bihar विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए थे। वे bihar सरकार में मंत्री भी रहे थे। वे मिलनसार, मृदुभाषी एवं कर्मठ व्यक्ति थे। हम उनके निधन से दुखी हैं। ईश्वर दिवंगत आत्मा को शांति एवं शोक संतप्त परिवार को दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करें। स्वर्गीय ब्रह्मानंद मंडल जी, लोकसभा के पूर्व सदस्य श्री ब्रह्मानंद मंडल का निधन दिनांक 30 जनवरी 2024 को हो गया। निधन के समय उनकी आयु लगभग 77 वर्ष की थी। स्वर्गीय मंडल मुंगेर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से 1991, 1996 एवं 1999 में लोकसभा के सदस्य निर्वाचित हुए थे। वे लोकप्रिय व्यक्ति थे। हम उनके निधन से दुखी हैं। ईश्वर दिवंगत आत्मा को शांति एवं शोक संतप्त परिवार को दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करें। स्वर्गीय सरयुग मंडल जी, bihar विधानसभा के पूर्व सदस्य श्री सरयुग मंडल का निधन दिनांक 31 जनवरी 2024 को हो गया। निधन के समय उनकी आयु लगभग 80 वर्ष के थी। स्वर्गीय मंडल पूर्णिया जिला के रुपौली विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से वर्ष 1990 में bihar विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए थे। वे मिलनसार व्यक्ति थे। हम उनके निधन से दुखी हैं। ईश्वर दिवंगत आत्मा को शांति एवं शोक संतप्त परिवार को दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करें। अब हम लोग एक मिनट तक मौन खड़े होकर सभी दिवंगत आत्मा को शांति के लिए प्रार्थना करें।
कृपया बैठ जाएं। मैं अपनी तथा संपूर्ण सदन की ओर से शोक संतप्त परिवार के पास संदेश भिजवा दूंगा। माननीय सदस्यगण, मैं पक्ष विपक्ष दोनों सदस्य को धन्यवाद देना चाहता हूं जो आप लोगों ने bihar की संस्कृति और गौरव को बढ़ाने का काम किया। जिस तरह से मीडिया में खबर थी, जिस तरह से हम लोगों में चर्चा थी जो आज क्या होगा सदन में, लेकिन मैं सबको धन्यवाद देता हूं चूँकि जिस तरह से कानून का पालन पक्ष और विपक्ष दोनों के द्वारा संविधान का सम्मान करने का काम किया, bihar की संस्कृति और शिक्षा को संस्कृति और यहाँ के गौरव को बढ़ाने का काम किया, इसके लिए मैं सभी माननीय सदस्य पक्ष विपक्ष दोनों को धन्यवाद देना चाहता हूँ। और साथ ही मैं सत्ता पक्ष के भी सदस्य को विशेष धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जिन परिस्थितियों में इन्होंने शांतिपूर्वक ढंग से माननीय विपक्ष के नेता के भी बात सुनने का काम किए और सत्ता पक्ष के लोग विपक्ष के बात भी सुनने का काम किए, इसके लिए मैं धन्यवाद देता हूं, आभार प्रकट करता हूं। अब सभा की बैठक मंगलवार दिनांक 13 फरवरी 2024 को 11 बजे पूर्वाह्न तक के लिए स्थगित की जाती है।
या तो चार्टर्ड उनका प्लेन होता है, उसके खर्चे का मुझे डिटेल्स मालूम नहीं, लेकिन इनको अपने और अपने साथियों के लिए फर्स्ट क्लास और बिजनेस क्लास टिकट चाहिए। ये कौन इसकी भरपाई कर रहा है? ये है वो आम आदमी पार्टी। वही ढीली ढाली शर्ट पहने हुए, शर्ट उनकी पैंट के बाहर, हवाई चप्पल पहने हुए, वो भी गणतंत्र दिवस के दिन, प्लास्टिक का पेन डाले हुए अपनी जेब में, ऑटो से चलने वाला, वैगन are में से चलने वाला, अब बन गया है शीश महल के सुल्तान साहब। और आप ये सोचिए, मतलब हद होती है, मैं आंदोलन में थी और हम लोग चादर लेके जाते थे, चंदा मांगते थे, और कौन चंदा देता था? ऑटो वाले, सब्जी वाले, रेड़ी पट्टी वाले। शर्म आती है। और यही सोच रहा है दिल्ली का वोटर की सोचता था कि कितने मासूम हैं, क्या से क्या हो गए देखते देखते। ये सारे प्रमाण हैं, आप देखिएगा, चाहे वो कर्नाटक हो या महाराष्ट्र हो या गोवा हो या फिर गुजरात हो। करीब 20 दिन के मैं निकाल के लाई हूं और आपको मैं बता दूं कि करीब 60 और इनके जो टूर्स रहे हैं वो हैं। और कितनी शर्म की बात है कि DTTDC पे बुकिंग भी कराते हैं एयर टिकट से, और presidential suite Taj Swarna, it is desired that a presidential suite for the stay of Honourable Chief Minister Delhi in a hotel in Amritsar, preferably in Hotel Taj Swarna Amritsar, for one room with meal for Shri Vibhav Kumar and for Honorable Chief Minister during his present visit to Punjab. यानी कि कितने गेस्ट हाउस हैं। ये इंसान जो गरीब बनने की नौटंकी करता था, किस तरह से बार बार और कई बार फिर से ठग रहा है लोगों को और आंखों में धूल झोंक रहा है। धन्यवाद। एक कागजात में दे देती हूं आप लोगों को।
There is also talks of Rahul Gandhi cutting short his Bharat Jodo Nyay Yatra through Western UP. The Congress has said that this is owing to the state board examination, and Rahul Gandhi didn't want, he is very sensitive and he didn't want them, their route to be disrupted, and that is why they have cut short their Bharat Jodo Nyay Yatra in the Western UP. How do you see this move?
देखिए, न्याय यात्रा की अगर आप बात करें तो उसका क्या अंजाम और क्या परिणाम निकला, कितनी असरदार रही। सबसे ज्यादा अन्याय तो कांग्रेस पार्टी के साथ ही हुआ कि उनके सारे घटक एक एक करके उनको बाय बाय करके अलविदा कहकर चलते बने। तो शायद इसी वजह से और इतनी बड़ी मजबूरी के और इसी कारण से उनको अपनी यात्रा को बीच में ही रोकना पड़ा, स्थगित करना पड़ा। तो कितना, मतलब कितनी समझ है उनको राजनीति की, राज्यों की, आज के लोगों की पल्स की, नब्ज की। इससे साफ जाहिर होता है कि जहां जहां ले गए के गए वहां से उनके एक एक करके बिछड़े सभी बारी बारी।
इससे कि अब कांग्रेस में भी कोई ना बचे, ये लेवल ना आ जाए कि उनके खुद के कोई लोग ना बचे, कम से कम उन्होंने यात्रा खत्म कर दी है। अगर ये जारी रहती तो
मैम, जिस तरह से कतर से वापसी हुई है मैम, कैसे देखती हैं इसे?
बहुत बड़ी उपलब्धि है ये, मुझे लगता है it's a big diplomatic win for India. It shows how India has negotiated so well that we have managed to get 8 of our ex-Navy veterans back into the country. And there was, it seemed at one point of time that it would be very difficult to make that release happen. But they have come back safe and sound in the early hours, and that is great news for every Indian. And it also goes on to show how much the word of Indian Foreign Ministry and Prime Minister matters, where we stand globally, what is the stature of India and the effectiveness of our complaint and a plea to release our veterans who are working for that particular company. I think it's great.
And Shashanji, there is one more news that has come. Congress leader Mani Shankar Aiyar has lauded hospitality of Pakistan, in fact Pakistani, and he said that, he told them that you are our biggest friends, and 63% of the people in India have not voted for Narendra Modi. So he in Pakistan speaking against the Indian government. How do you see this?
देखिए, हमें तो उनका शुक्र अदा करना चाहिए। कम से कम उन्होंने इस बार पाकिस्तान से अपील नहीं की कि किसी तरह से वो मोदी सरकार को हटाएं। तो हमें इसी से खुश हो जाना चाहिए कि पहले तो ये कर चुके हैं, आप जानते हैं किस तरह से उनकी कोशिशें थी कि पाकिस्तान से वो विनती कर रहे थे कि देश में जो सरकार बनी है उसको हटना चाहिए। तो अभी तक तो उन्होंने इसे बधाई दी है, शुक्र है उन्होंने मोदी सरकार को हटाने के लिए वहां पे कुछ तहरीक शुरू नहीं की है। धन्यवाद। ये बुकिंग केस कौन करता है? दिल्ली टूरिज्म को प्रमोट करने वाली जो बॉडी है वो करती है। तो सोचिए, जब गोवा जाते हैं तो गोवा में भी उनको एग्जीक्यूटिव स्वीट चाहिए और वो भी बेस्ट होटल में, और बाकायदा लिखते हैं वो कि आपके यहाँ जो सबसे महंगा स्वीट हो। मैंने एवरेज निकाली, अगर आप देखिए, अगर चलिए कंजर्वेटिव एस्टिमेट लगा ले, अगर 3 लाख से